तो गाड़ी चलाई भईया अब लग रहा है किसको चार्ज करना पड़ेगा तो दोस्तों यह है एमजी की कॉमेट छोटी सी गाड़ी लाँच हुई है और मैंने और प्रियांशु ने जम के इसको चलाई है धून के चलाई है प्रियांशु एक बात बड़ी जबर्दस्त कहा रहे थे चलते-चलते कि एक चीज होती तो मज़ा आजाता पांच लाकी होती ना तो मज़ा आया था पांच लाकी वैसे दर्श्त को आपको बता दे कि यह आठ लाक कंपणी में इसका रेट टाय किया हुआ है एक्स शोरूम प्राइस मतलब जब आप इसे खरी देंगे तो कुछ-कुछ बढ़ी जाएगा कर देखे काड़ी छोटी है ना प्रियांशू तो छोटी है लेकिन हाँ अगर आप फ्रेंट में बिठाते हैं तो मेरी हाइट के शैफिट के प्लस के जो लोग है वो बैठ सकते हैं पीछे लेकिन एक ताद दो नहीं बैठ नहीं पाएंगे हाँ लेकिन फिर भी मतलब अगर और नैनो से छोटी इसकी साइज है तो लोग यह सोचेंगे कि अंदर से भी छोटी होगी लेकिन इसा है नहीं लेकिए डोर इसका बहुत बड़ा है मज़दार है यह अच्छा लग रहा है तू डोर है तो बड़ा दिया हुआ है एंट्री के लिए भाई साब हमारे भीमका है साथी गुसेंगे और आप लोगों दिखाएंगे कि क्या एंट्री में क्या कोई दिक्कत आ रही है साथ में म बंदू चीक है यह मैंने कर दिया बंद और मैं भी अब आ रहा हूं अंदर अब बताए भाई साब कैसा लग रहा है बिल्कुल कंफर्टिबल है इस्पिशियस है मेरे ले लिए भी वेक्दम पाहर देखके उमीद नहीं है कि अंदर इतनी जगे होगी लेकि जगे है यह अग्जाक्ली दूर जो इतना प्यारा है इस पर सारी जो नकाशी आपको दिख रहे है ना जो सौफनेस है वो जबरदस्त है अजा प्रियांशू हमने जो इसके फीचर ट्राई किये तमाम खास्तों से यह स्क्रीन जो इसका 10.25 इंच का दो-दो स्क्रीन दिया हुआ है वो इसमें दिया है कि इसमें आपको कीलेस है बस आप अपने पॉकेट में रखें अंदर बैठेंगे वेलकम करेगी और उसके बाद गाड़ी रेडी हो जाएगी बिलकुल आगे जाने के लिए देखिए यहां पर नॉर्मली गाड़ियों में यह प्रियांशू यहां पर हम लो कि बहुत स्मूछली आप आगे बैठ सकते हैं यह और दो लोग बैठे हुए हैं मतलब मेरी भी हाइट पांच दस से बहुत कम भी नहीं है अब इनकी बहुत 6 प्लस है फिर भी हम आराम से बैठे हुए हैं लेग स्पेस मिला हुआ है बैठने के लेटी ताषी जगा है पीछ तरह की इंफोर्मेशन आपको इसमें मिलेगे स्क्रीन के जरीए इंफोर्टैन्मेंट सिस्टम इसका बहुत ही शांदार है 30 प्लस वो है वोईस कमांड है इसमें वो भी इंग्लिश में वोच्पूरियों में रहता तो माजा आ जाता है अच्छा देखिए अब यह गाड़ अच्छी तो यह बड़ी बात है 45 की पावर है 110 का टॉर्क है जब आप चाहाई पर जाएंगे न तो वो इसका मज़ा आपको समझ में आएगा इसके अलावा प्यांशू वो हम लोग पार कर रहे थे तो वो बताए कि किस तरफ है अच्छी इसके खासियत मुझे लगी कि अगर आप बाहर देखेंगे गाड़ी बड़ी छोटी है आप अंदर बैठते हैं आप कुछ अगे लेकिन जो सबसे बड़ी जो एक समस्या आती ह है मेट्रो सिटीज में पार्किंग यह इतनी शांदार तरीके चाप इस गाड़ी को पार कर सकते हैं कि जंजट ही कतम और बहुत आसानी से टर्न हो जा रही है ना 4.5 एम का वो टर्निंग रेडियस है बहुत स्मूथली बहुत स्मूथली तो अच्छा इसको बनाया भी गया है इसी लियास से मतलब कंपनी खुदी क्लें कर रहे कि भाई यह शहरी मुव्मेंट के लिए मॉबिलिटी के लिए यह है यह गाड़ी मतलब आप शहर में कहीं कुछ जगों पे जा रहे हैं और वहां कुछ थोड़े मड़े काम करने हैं तो वहां पर आप इस तो ले जा सकत बिलकुल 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 शहरों के लिए गाड़ी बहुशांदार है लेकिन फिर वही बात पांच लाग होता ना तो मज़ा आ जाता है पांच लाग पे तो मामला अटका हुआ है पांच लाग तो खैर कंपनी ने किया नहीं बलकि शूरु-शूरु में जब रेट नही रहे थे और वाकई आपकी बात एक हद तक सही भी है कि कि जब गाड़ी पहली बार कोई लेगा ना तो आठ लाग सुनेगा और इस साइज की गाड़ी तो वो शायद कुछ और ऑप्शन पे भी सोचे कि आठ लाग क्यों कुछी आठ लाग एक आम आजमी के लिए बड़ी ब अधिन किया है तो उसी साब से तमाम चीज़ दी है कहीं से आपको बिल्ट कॉालिटी हो या लुक हो या फीचर सो उसमें तो आप नहीं काच सकते बाकि कमिया तो कुछ ना कुछ रहती है और हम लोग तो इसमें माहिर हैं निकाल के बेटे ही है कि क्या-क्या है एक तो आपन जब हम इसको पार्क कर रहे थे तो आपको याद होगा कि जब यहाँ पे बिल्कुल हाँ दिवार के पास पार्क तो हो जा रही है लेकिन जब आप निकलेंगे ना तो इस दर्वाजा पूरा खुल नहीं पाएगा तो वो एक समस्या है इस गाड़ी के साथ ये इशू है रह पार्किंग दो हो जाएगी जब निकलने में कैसे कुछ जादी छडी घुमा के छोटा करना पड़ेगा आपके आकार को और क्या हमें लगा जो और हम बता सकते है एक जो पॉइंट है जो मुझे लगता है कि इस गाड़ी में थोड़ा सा बहतर और किया जा सकता है जो पीछ अगर आप चाहे बनाना तो इसके जरीए ऐसे इस बना सकते है लेकिन वह भी तब जब सिर्फ दो लोग हो अगर चार लोग आपके पांस हो तो समान रखने के लिए कुछ भी ऐसा ऐसा कुछ है नहीं जगह है नहीं एक और चीज थी ना जब हम चला रहे थे तो हमें जहां ब्रेकर मिल रहा था वो जटके लग रहे थे तो थोड़ा सा इ टायर में बिलकुल नैनो की तरह ही है और यह चोटे टायर की खैर यह एक डिमेरिट होती है कि वह उस तरह से आपको बंपी रास्तों पे वह समूतने से जटके ज्यादा लगते हैं तो वह एक वजह है चार्जिंग गरा उस पर बात कर लिजाए भाई साब हम लिए जब सु एक गंटे में चार्ज कर लेते हैं लेकिन सवाल गही है कि आदे गंटे के बाद भी हम लोग फोन चार्ज नहीं कर लेते हैं करना भूल जाते हैं तो गाड़ी साथ गंटे चार्ज करना बड़ा चालेंज है यह है इसको थोड़ा थोड़ा ऐसा है कहीं और इसी वैसे एक दिक्कत आएगी जब आप कईसी लॉंग टोर पर जानी कि सोचेंगे न तो इसके साथ एक हिच एक डर मैसूस होगा कि भाई आ आपको बिलेंगी कि आप चाही पीने गया तो गाड़ी भी चार्ज कर लीजे भाई या दो गटे चार्ज कर लें बिल्कुल मुझे लग रहा है यह आने वाल समय होगा लेकिन यह चीज है जो आपने कहा कि बाहर जाने के लिए लोग परिशान होंगे लेकिन अगर शहरों म हुआ मज़ा आया था है जान चुक गाड़ी तो छोटी है मज़ा भी आया चलाने में बिजली वाली भी है लेकिन सेफ्टी फीचर माइन रखता है तो मजबूत है कि नहीं घाड़ी यह देखना ज़रूरी होगा कि नहीं मजबूत अभी पता कर लेते हैं कैसे अरे अरे भा यही चीज़े हैं प्रियांचु। सॉलिड लगे मजबूत है। गाड़ी को अंदर से भी और बाहर से भी देखेंगे तो आपको यह समझ माएगा कि हाँ एक जो फॉरेंड बिल्ट कॉलिटी स्टेंडर्ड जो हम अपसर वो मेंटें किया है और एम जी और इसको मेंटें करती भी है और थोड़ी प्रीमियम इस तरह क्लास में उसकी एक अपनी पहचान है और शायद यही वजह है न कि यह पैसे जो आप बोल रहे हैं कि होना चाहिए कितना पांच लाट वो नहीं पा रहा है लेकिन अर्विन भाई एक समस्य आएगी स्टेफनी तो है ही नहीं अगर पंचर हो गई तो हाँ यह है यह मैंने भी एक्चली पूछा था कि अगर यह समस्य आ रहे है तो होगा क्योंकि आपने पीछे देखी लिया स्पेस से इत्तू सा है और लेकिन इसमें एक चीज है कि आप छोटी गाड़ी है तो बहुत ज्यादा स्पेस आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं कि तो फिर वो बड़ी में आ जाएगी गड़ी वाली रेंज में एक चीज है इसमें यह किट है इस तरह का कि अगर पंचर हो गई तो उस किट के जरीए आप उसमें एक फ्लूड है इतना चलाया हमने इस गाड़ी को लेकिन जी भारा नहीं एक राउंड और बनता है चली हमने बेड लगा लिया है ऑटमेटी का मज़ा है बस ब्रेक दबाईए इसको डालिए ड्राइब मोड पे और एकदम आराम से एकसलेट करते हुए जूम